फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल फिनोवेशंस अपडेट्स। साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है और आज का फर्स्ट अपडेट है, बॉर्डर पर चीन की हरकतों को देखते हुए देश में Chinese Items के बॉयकॉट और चीन पर इंपोर्ट डिपेंडेंसी कम करने की डिमांड उठी है। लेकिन बैंकिंग और पेमेंट सेक्टर को पेमेंट terminal यानी Point of sale के लिए चीन पर ही डिपेंड रहना पड़ेगा। इसकी वजह यह है कि डोमेस्टिक और इंटरनेशनल market में इसका अफोर्डेबल ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। देश में डिजिटल पेमेंट की डिमांड लगातार बढ़ रही है। मॉल और रिटेल स्टोर्स में क्रेडिट और डेबिट कार्ड से ट्रांजैक्शंस के लिए इन स्वाइप मशीन्स का इंपॉर्टेंट रोल है। गवर्नमेंट ने चीन से इंपोर्ट कम करने की पहल की है, जिसके बाद पेमेंट प्रोवाइडर चीन में बने पीओएस का ऑप्शन ढूंढ रहे हैं, लेकिन प्राइस और लेगेसी चैलेंजेस की वजह से इमीडिएट किसी ऑप्शन को एक्सेप्ट करना मुश्किल होगा। नेक्स्ट अपडेट है, government aviation company Air India को खरीदने के लिए क्यू में Tata group एकमात्र बिडर है, जबकि फाइनल बिड की डेट सिर्फ एक महीने दूर रह गई है। एयरलाइन बिजनेस में पहले से मौजूद Tata group ने Air India को खरीदने में इंटरेस्ट दिखाया है, जो किसी समय टाटा के पास ही थी। हालांकि ग्लोबल स्केल पर aviation companies Covid-19 महामारी और उसकी वजह से एयर ट्रैवल और टूरिज्म में आए इंटरप्शंस की वजह से सीरियस प्रॉब्लम में है। Tata group बिड्स के लिए आगे बढ़ सकता है, जबकि इसकी joint venture airline Singapore Airlines ने Covid-19 की चिंताओं की वजह से Air India की बोली से जुड़ने से इनकार कर दिया है। नेक्स्ट अपडेट है, Tata Steel BSL में Covid-19 महामारी की वजह से जून क्वार्टर के दौरान क्रूड स्टील का प्रोडक्शन 41% गिरकर 6,59,000 टन रह गया है। कंपनी के अनुसार एक साल पहले सेम पीरियड में ये आंकड़ा 11,22,000 टन था। Tata Steel के अनुसार जून क्वार्टर में उसकी सेल 19.58% घटकर 6,94,000 टन रह गई, जो एक साल पहले सेम क्वार्टर में 8,63,000 टन थी। नेक्स्ट अपडेट है, देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है और इसके साथ ही हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज की मुश्किलें भी बढ़ती जा रही हैं। एक महीने से भी कम समय में इन कंपनीज के पास क्लेम का अमाउंट 3 गुना से भी ज्यादा बढ़कर 562 करोड़ रुपीस पहुंच गया है। इसमें कोरोना से सबसे ज्यादा अफेक्टेड महाराष्ट्र और दिल्ली सबसे आगे हैं। जनरल इंश्योरेंस काउंसिल के डेटा के अनुसार 3 जुलाई को क्लेम्स की संख्या भी 3 गुना से ज्यादा बढ़कर 35,000 पहुंच गई है। 8 जून को ये संख्या 11,000 थी। नेक्स्ट अपडेट है, अमेरिका में Covid-19 ने लाखों लोगों को संक्रमित किया और 1 लाख से ज्यादा अमेरिकी कोरोना से अपनी जान गंवा चुके हैं।
अमेरिका में कोरोना के सबसे ज्यादा मरीज पाए गए हैं। इसकी वजह से अमेरिका में प्रोटेक्टिव मेजर्स के रूप में स्कूल, कॉलेजेस और पब्लिक प्लेसेस बंद रखे गए हैं। लेकिन अब कोरोना के संक्रमण के बढ़ने के बाद भी Donald Trump ने स्कूल खोलने का ऑर्डर दिया है। Donald Trump ने ऑर्डर दिया है कि प्रोटेक्टिव मेजर्स के साथ स्कूल खोले जाने चाहिए। अगर स्कूल मैनेजमेंट जल्द ही स्कूल नहीं खोलते तो उन्हें दिए जाने वाले फंड पर रोक लगा दी जाएगी। नेक्स्ट अपडेट है, Yes Bank 15 July को Follow On public offer जारी करेगा। ये ऑफर 15 July से शुरू होकर 17 July को बंद होगा। Yes Bank ने एफपीओ के लिए रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज में सभी डॉक्यूमेंट्स जमा कर दिए हैं। Yes Bank अपने एफपीओ के जरिए 15,000 करोड़ रुपीस कलेक्ट करने की तैयारी में है। बैंक के इस ऑफर में 200 करोड़ रुपीस का एफपीओ रिजर्व रखा गया है। बैंक के एफपीओ के लिए एडवाइस देने वालों में Axis Capital, Kotak Mahindra Capital, Citi और बैंक ऑफ अमेरिका जैसे इन्वेस्टमेंट बैंक शामिल हैं। नेक्स्ट अपडेट है, देश में Coronavirus का प्रकोप तेजी से फैल रहा है। इससे लड़ने के लिए एक और वैक्सीन market में आई है। दवा बनाने वाली बड़ी कंपनी सिप्ला ने रेमडेसिविर के जेनेरिक वर्जन को भारत में लॉन्च कर दिया है। इसका प्राइस ग्लोबल लेवल पर काफी कम है। कंपनी शुरुआती महीने में 80,000 दवा पूरे देश में सप्लाई करना चाहती है। सिप्ला ने जारी किए गए अपने एक बयान में कहा है कि 100 mg के वाइल यानी शीशी का प्राइस 4000 रुपीज है। नेक्स्ट अपडेट है, आदित्य बिरला ग्रुप और वोडाफोन ग्रुप की टेंशन बढ़ रही है। इसकी वजह यह है कि Vodafone Idea के कस्टमर्स की संख्या घट रही है। इन दोनों ग्रुप की हिस्सेदारी Vodafone Idea में है। पिछले दो क्वार्टर्स में कंपनी 2 करोड़ से ज्यादा कस्टमर्स गंवा चुकी है। 30 जून को खत्म क्वार्टर में कंपनी के 1.5 करोड़ कस्टमर्स और कम हो सकते हैं। कस्टमर्स की घटती संख्या से कंपनी के प्रमोटर्स काफी चिंतित हैं। इससे कंपनी का काम जारी रखने की उम्मीदों को करारा झटका लग सकता है। कंपनी के एक सीनियर ऑफिसर के अनुसार अगर सुप्रीम कोर्ट से एजीआर का बकाया चुकाने के लिए 20 सालों का भी समय मिल जाता है तो भी बिना कस्टमर्स वर्किंग जारी रखना पॉसिबल नहीं है। इसीलिए कंपनी के प्रमोटर्स को कैपिटल इन्वेस्ट करना होगा और स्ट्रैटेजी में बदलाव करना होगा। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।